टोल एक ऐसा शब्द जो कहने से सबसे पहले दिभाग में बात आती है वो है ट्राफिक न की पैसे इसन इस अम्यूजिंग लेकिन आज हम बात करेंगे ऐसी चीज़ के बारे में जो हमें इस टोल के नाई से हमेशा के लिए मुक्त कर देगी और वो चीज़ का नाम है येलो ल लाइन हमें मदद कर सकती है अब जैसे मैंने आपको पहले बताया यह है यलो लाइन पीड़ी मिनिश्ट्री की निर्देशों के अनुसार अगर ट्राफिक यलो लाइन की ब्यॉर्ण चला जाए तो टोल वारों को स्ट्रीक डिरेक्टिव्स है कि ट्राफिक बिना पैसे लि डिरेक्टिव्स मिल चुके है कि यदि ट्राफिक यलो लाइन की ब्यॉर्ण चला जाता है तो आपको यलो लाइन के आगे वाला ट्राफिक बिना पैसे लिए छोड़ना पड़ेगा अब आपने वीडियो देखके और यलो लाइन के बारे में जानके आदा काम तो कर दिया ह अब समय आता है इससे इंप्लिमेंट करने का अगले टाइम अगर आप ट्राफिक में फस गये तो आप टोल ऑपरेटर्स को हग से ही कह सकते हो कि मुझे बिना टोल पे किये आगे का सफर करने दे अब आप ये रूल कैसे इंप्लिमेंट करोगे या फिर ये हग कैसे जता होगे इसकी छोटी से हलक मैं आज आपको देता हूँ आज जब मैं टोल लाके पे गया तो अब मैंने एक और को रिक्वेस्ट की कि अब ये यलो लाइन का रिजन देके बिना पैसे दिये टोल क्रॉस करें देखते उनका एक्सपिरियंस कैसा था कि आपको ये भी बता दू कि टोल वाले भी आसानी से नहीं मानेंगे वह भी बहुत शोरू करेंगे बहुत हल्ला करेंगे कहेंगे कि ऐसा कोई रूर है ही नहीं पैसे तो आपको देने ही पड़ेंगे लेकिन फिर भी आप डटे रहें अगर फिर भी वह नहीं मानें तो आप एक ऐसे शस्तर निकाले जो आपके आवास हमेशा रहता और वो है कैमेरा फोन मोबाइल फोन तुरंट अपने रिकॉर्ड ये शुरू कीजे और उनका रिस्पॉंस रिकॉर्ड कीजे और वो सोशल मीडिया पर शेर कीजे अब बहुत सारे टोल नाकों पर यलो लाइन का बोर्ड नहीं देखोगे कभी कभी तो यलो लाइन भी बहुत बलर हुई रहेगी लेकिन मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि जैसे जैसे ये मेसेज येलो लाइन का मेसेज ज्यादा से ज्यादा लोगों में पहुचेगा ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा आवेर्मिस क्रेट होगी और ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा लोगों चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो जरूर सब्सक्राइब कीजिए लाइट कीजिए और जरूर कमेंट कीजिए मुझे आपके experiences बताईए ताकि दुसरे वीवर्स को भी आप आपके experience से प्रेणा मिले और वो भी ये action लेने से कात्रा ये नहीं Once again I would like to thank all of you for watching this video. I hope you like the video and I hope my message is conveyed to all of you. Thank you